तो दोस्तों यह छत के नीचे सीलिंग में लगने वाला एक एलईडी panel light है। दोस्तों इसका ड्राइवर है ना, ये शॉर्ट सर्किट हो चुका है। दोस्तों अगर आपके पास किसी भी तरह का led light है और उसका ड्राइवर यदि शॉर्ट हो जाता है, शॉर्ट सर्किट हो जाता है, तो वहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि कई सारे कंपोनेंट होता है जो ख़राब हो जाता है। एक कंपोनेंट के बदलने से आपका ड्राइवर का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो। यहाँ पर आपको कई सारे कंपोनेंट को चेक करना पड़ता है और उसको चेंज करना पड़ता है, तब जाके आपका जो एलईडी ड्राइवर है उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो पाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाला है और शॉर्ट होने पर कौन-कौन से कंपोनेंट ख़राब रहता है और उसे आप कैसे चेंज कर सकते हैं, पूरी बातें आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करता हूँ फटाक से। तो दोस्तों अगर कोई led driver शॉर्ट हो जाता है तो उस कंडीशन में अगर आप उसका आउटपुट वोल्टेज चेक करेंगे तो कोई भी वोल्टेज नहीं आएगा, क्योंकि इसका जो रेजिस्टेंस होता है, जो फ्यूज रेजिस्टेंस होता है इनपुट में लगा होता है, ये उड़ जाता है। तो शॉर्ट है कि नहीं इस ये इसे आपको कैसे पता करना है, तो इसके लिए आपको मल्टीमीटर से यहाँ पर इसका जो रेजिस्टेंस है उसे आपको चेक करके देखना है। जी हाँ दोस्तों, ये जो रेजिस्टेंस इनपुट में लगा होता है ये फ्यूज का काम करता है, ये 50 से 100 ओम का होता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा है क्योंकि ये ख़राब हो चुका है, फ्यूज उड़ चुका है इसका। अब दोस्तों ये रेजिस्टेंस का फ्यूज उड़ा है तो अपने आप नहीं उड़ता दोस्तों, ये किसी कारण से ही उड़ता है। जब सर्किट शॉर्ट हो जाता है तो ये फ्यूज उड़ जाता है। दोस्तों ये फ्यूज उड़ जाता है तो 95% चांस होता है कि आगे सर्किट शॉर्ट हो चुका होगा। तो यहाँ पर मैं एक जंपर लगाता हूँ यहाँ पर और आपको इसका शॉर्ट सर्किट टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैंने एक जंपर लगा दिया है जो कि इसका रेजिस्टेंस का फ्यूज उड़ चुका था, तो मैंने यहाँ पर एक जंपर लगा दिया है। अब मैं इसको सीरीज बोर्ड में सप्लाई दूंगा। दोस्तों आप देख पा रहे हैं हम दोनों टर्मिनल में यहाँ पर वायर लगा रहे हैं तो हमारा सीरीज बोर्ड का बल्ब जल रहा है। ये सीरीज बोर्ड हम इसको पहले ऑफ कर लेते हैं, ठीक है। अब दोस्तों इस काम को आपको सीरीज बोर्ड में ही करना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने लगा दिया, अब ऑन करता हूँ। आप देख पा रहे हैं जैसे ही मैं इसका स्विच को ऑन कर रहा हूँ तो हमारा सीरीज बोर्ड का बल्ब ग्लो कर रहा है। क्यों ग्लो कर रहा है? क्योंकि ये जो सर्किट है ना ये शॉर्ट है, शॉर्ट रहता है तभी सीरीज बोर्ड का बल्ब जलता है, ठीक है दोस्तों। तो आपको यहाँ पर पता चल चुका होगा कि ये जो सर्किट है इसका जो ड्राइवर है ये शॉर्ट है। अब दोस्तों इस तरह से हम यहाँ पर ये तो पता कर लिए कि ये शॉर्ट है। अब दोस्तों शॉर्ट होने पर कौन-कौन से कंपोनेंट ख़राब हो सकता है ये हमें पता करना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर रेजिस्टेंस तो ख़राब है फ्यूज़ वाला, ये तो पता चल चुका है। इससे आगे एमओवी लगा होता है, ये नीला कलर का आप देख सकते हैं, ये ख़राब हो जाता है। और इससे आगे एक रेक्टिफायर लगा होता है, ये भी ख़राब हो जाता है। और इन तीनों के अलावा इसका जो आईसी भी है ये कभी-कभी ख़राब होता है और आईसी शॉर्ट होता है तो ये फट जाता है, लेकिन यहाँ क्लीन दिख रहा है, आईसी में कोई दिक्कत नहीं लग रहा है। तो यहाँ पर हम प्रैक्टिकली जानेंगे कि कौन-कौन सा कंपोनेंट ख़राब है। तो यहाँ पर हम एमओवी को चेक करेंगे, ये ब्लू कलर का जो दिख रहा है ना, मल्टीमीटर लेना है और यहाँ पर बजर मोड में आपको सेट करना है, दोनों लेग में आपको रीडिंग चेक करना है। यहाँ पर रीडिंग आ रहा है, अब दोस्तों रीडिंग आ रहा है, इसका मतलब ये ख़राब है। दोस्तों ये जो एमओवी होता है ना, इसमें किसी भी तरह का रीडिंग नहीं आना चाहिए, लेकिन इस एमओवी में यहाँ पर रीडिंग शो कर रहा है, इसलिए ये ख़राब हो चुका है। आप किसी भी एलईडी ड्राइवर में आप चेक करेंगे एमओवी लगा हुआ है, अगर उसमें वैल्यू आता है तो ही ख़राब माना जाता है, अगर वैल्यू नहीं आ रहा है तो ख़राब नहीं माना जाता, ठीक है। तो इसके बाद आप रेक्टिफायर को चेक करेंगे आगे के आउटपुट के दोनों वायर को, तो यहाँ पर शॉर्टेज बता रहा है। आप देख सकते हैं इसमें क्या वैल्यू बहुत कम आ रहा है, मतलब मात्र दो ही बता रहा है, ये शॉर्टेज आता है दोस्तों, यहाँ पर शॉर्ट बता रहा है, जबकि यहाँ पर 1200 से 1300 इतना वैल्यू आता है अगर सही रहता है। तो यहाँ पर रेक्टिफायर की आप चेक करेंगे आउटपुट दोनों लेग को यहाँ पर, तो यहाँ पर शॉर्टेज बता रहा है, यानी कि ये रेक्टिफायर शॉर्ट हो चुका है। तो यहाँ पर तीन कंपोनेंट इसका शॉर्ट है, यानी कि ख़राब है, इसका फ्यूज़ और एमओवी और ये रेक्टिफायर। तो हम यहाँ पर इसका इनपुट वायर है, इसको पहले निकाल लेते हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके बाद हम तीनों कंपोनेंट को यहाँ से रिमूव करेंगे, हटाएंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर इन तीनों कंपोनेंट को बदलना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले ये जो रजिस्टेंस है, जो कि फ्यूज रेजिस्टेंस होता है, ये दोस्तों 50 से 100 ओम के लगभग का लगा हुआ रहता है, ये फ्यूज का काम करता है। तो यहाँ पर हमने रेजिस्टेंस को तो निकाल दिया, अब हम इस एमओवी को निकालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने एमओवी को भी निकाल दिया। अब ये दोनों को आसानी से निकाल दिया, लेकिन ये जो रेक्टिफायर दोस्तों, इसको आप सोल्डरिंग आयरन से निकालने की कोशिश करेंगे तो ये काफ़ी मुश्किल काम होता है। लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक ट्रिक बताता हूँ जिससे आप आसानी से निकाल सकते हैं सोल्डरिंग आयरन की मदद से। तो आपको एक ही तरह से सुई ले लेना है, मैंने इसको सुई से बनाया है, और या आप इस तरह का जो साड़ी पिन होता है उससे भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है, इस रेक्टिफायर को निकालने के लिए। और निकालने के पहले दोस्तों आपको इसका डायरेक्शन के बारे में जानना ज़रूरी है, ये रेक्टिफायर किस साइड आउटपुट किस साइड इनपुट है। तो इसको आप कैसे पहचानेंगे, तो आप देख सकते हैं रेक्टिफायर के जो आउटपुट है उधर एक कट का निशान होता है, आप देख सकते हैं, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक कट का निशान है, अगर कट का निशान नहीं रहेगा तो प्लस माइनस का आइकन रहेगा आउटपुट में, ठीक है। तो इस तरह से आपको पहचान करना है। अब दोनों लेग के बीच में आपको सुई को इस तरह से टिका कर रखना है, ठीक है, कोई भी साइड से। और सोल्डरिंग आयरन में पहले से एक रांगा ऐड कर लेना है और सुई के किनारे जो हमने लेग को टिकाया है वहाँ पर हम ये सोल्डरिंग आयरन को रखेंगे तो ये सुई गर्म होकर, यानी कि सोल्डरिंग उसका लेग पिघल कर सुई अंदर जगह बना लेगा और आसानी से निकल जाएगा। आप देख पा रहे हैं ये सुई अंदर घुस चुका है, दोनों लेग ऊपर उठ चुका है। आप देख पा रहे हैं ये जो रेक्टिफायर है ना, इसका दोनों लेग ऊपर उठ चुका है। तो एक साइड का निकल चुका है तो दूसरे साइड को आसानी से हम निकाल सकते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह से हमने इस रेक्टिफायर को भी आसानी से आपको निकालने के तरीके बता दिया। अब इसको साफ कर लें, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें तीन कंपोनेंट को यहाँ पर लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आपको इस कंपोनेंट को ख़रीदना पड़ेगा? नहीं दोस्तों, आपको बिल्कुल भी ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ये कंपोनेंट आपके पास ही मौजूद है, ठीक है।
अब दोस्तों आपको करना क्या है, आपके पास कोई पुराना ख़राब एलईडी बल्ब है, उसका ड्राइवर में ये तीनों कंपोनेंट आपको आसानी से मिल जाएगा। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एक रेक्टिफायर लगा हुआ है और इधर हम देखेंगे तो एक ब्लू कलर का एक एमओवी लगा हुआ है इनपुट सप्लाई में, और इसमें एक रेजिस्टेंस लगा हुआ था जिसको मैंने पहले से निकाल दिया है। तो ये जो एलईडी ड्राइवर है किसी भी वाट का हो सकता है, उसमें आपको ये तीनों कंपोनेंट आसानी से मिल जाएगा। तो यहाँ से मैंने रेक्टिफायर यहाँ से निकाल रखा है पहले से, और एमओवी और एक रेजिस्टेंस सत्तर ओम का निकाल कर रखे, मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख पा रहे हैं हमको यहाँ पर तीन कंपोनेंट यहाँ पर चेंज करना है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो हम यहाँ पर रेक्टिफायर को लगाएंगे, क्योंकि इस कंपोनेंट को लगाएंगे तो जगह कम रहेगा, तो रेक्टिफायर लगाने में हमें दिक्कत होगा। तो सबसे पहले हम रेक्टिफायर लगाएंगे, और लगाने से पहले इसका डायरेक्शन के बारे में जानना ज़रूरी है, जो कि मैंने आपको पहले बताया। तो यहाँ पर दोस्तों हम इसका डायरेक्शन देखते हैं कि आउटपुट इनपुट कौन सा है। ठीक है, लगाने से पहले हम इसका डायरेक्शन देखेंगे कि रेक्टिफायर का आउटपुट और इनपुट डायरेक्शन कौन सा है। तो चलिए हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं कि ये जो डायरेक्शन किधर है। तो इसमें आपको कट का निशान मिलेगा, अगर नहीं मिलेगा तो प्लस माइनस का निशान मिलेगा। आउटपुट में आप देख पा रहे हैं राइट साइड प्लस और लेफ्ट साइड माइनस। तो ये ऊपर वाली साइड आउटपुट का है और नीचे का साइड इनपुट का। तो हमको पता है कि सर्किट का आउटपुट इधर था, तो हम इस तरह से यहाँ पर चिमटी की मदद से इसको पकड़कर किसी भी एक साइड का जो दो लेग है उसको सोल्डिंग आयरन से सावधानी से सोल्डिंग करेंगे। तो हम यहाँ पर चिमटी के द्वारा पकड़कर यहाँ से सोल्डिंग कर लेते हैं एक साइड को, और उसके बाद हम ये चेक करेंगे कि हमारा जो रेक्टिफायर है वह सीधा सीधा है कि नहीं। इसको आप एक बार चेक कर लेना चाहिए एक बार। तो यहाँ पर सही है, तो हम यहाँ पर सावधानी से सोल्डिंग कर देंगे। आपको ध्यान देना है कि कोई भी लेग आपस में शॉर्ट ना हो, आपको देख लेना चाहिए इस तरह से। तो इसको हमने लगा दिया दोस्तों। अब एमओवी को आपको लगाना है जहाँ पर लगा हुआ था। तो आप एमओवी को उल्टा सीधा कैसा भी लगा सकते हैं, इसमें कोई डायरेक्शन नहीं होता। ठीक है दोस्तों, आप उल्टा सीधा कैसा भी लगा सकते हैं जहाँ पर लगा हुआ था, और इस रेजिस्टेंस को भी आप उल्टा सीधा कैसा भी लगा सकते हैं, इसका भी कोई डायरेक्शन नहीं होता। ठीक है, तो इन दोनों को मैं आपको लगाकर और इसका इनपुट वायर जोड़कर आपको दिखाता हूँ। आप देख पा रहे हैं मैंने एमओवी और रेजिस्टेंस और इसका इनपुट वायर को सप्लाई का जोड़ दिया। ठीक है, सप्लाई का एक वायर रेजिस्टेंस में जाता है और दूसरा वायर एमओवी के दूसरे लेग में जाता है। ठीक है, तो इस तरह से मैं सप्लाई वायर जोड़ दिया है। अब यहाँ पर हम दोस्तों इसका चेक करेंगे कि इसका शॉर्टेज ठीक हुआ कि नहीं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, सीरीज बोर्ड हमारा चालू है, ये शॉर्ट कर रहा हूँ तो बल्ब जल रहा है। ठीक है, अगर शॉर्टेज रहेगा तो बल्ब जलता है ना। तो यहाँ पर हम सर्किट का जो टू पिन टॉप है उसको यहाँ पर लगाएंगे, तो लगा दिया है। अब हम यहाँ पर स्विच को ऑन करने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखिएगा, मैं यहाँ पर स्विच ऑन कर रहा हूँ तो यहाँ पर ऑन कर दिया है और कोई भी हमारा बल्ब नहीं जल रहा है। यानी कि दोस्तों इसमें शॉर्टेज प्रॉब्लम अब बिल्कुल भी नहीं है। अब दोस्तों शॉर्टेज प्रॉब्लम, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अब ये देखेंगे कि इसमें इसमें आउटपुट वोल्ट सही से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो मल्टीमीटर लेना है, डीसी रेंज थाउज़ेंड में सेट करना है और कैपेसिटर के दोनों लेग में यहाँ पर चेक करना है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं sixty seven sixty eight output volt हमें मिल रहा है, जो कि प्रॉपर मिल रहा है, सही मिल रहा है। यानी कि दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम था वह पूरी तरह से ठीक हो चुका है। तो दोस्तों अब चलिए इसके बाद हम आपको इसका हमारा जो एलईडी panel light है उसको जलाकर आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसका कनेक्शन कर दिया है। अब यहाँ पर मैं सप्लाई यहाँ पर लगा लेता हूँ अपने स्विच बोर्ड में और इसको स्विच को ऑन करता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं हमारा एलईडी panel light अच्छे से वर्क कर रहा है। दोस्तों इस तरीके से आपका कोई भी एलईडी driver शॉर्ट हो जाता है तो इस तरीके से उसका प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही बस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।